Buraya gelirken Salim abi bu alalım. Nasıl istediğiniz duayı yapın. Ben ta ileriye kadar size söyleyeceğim.
दोस्तों, सऊदी अरब दुनिया भर के विकसित देशों में से एक है। यह देश जितना अपने कच्चे तेल की वजह से फेमस नहीं है, उतना यह देश फेमस है makka madina की वजह से। मुसलमानों के लिए makka madina काफी ज्यादा पवित्र जगह होती है। ऐसा माना जाता है कि मुसलमानों को अपने जीवन भर में एक ना एक बार तो makka madina जरूर जाना चाहिए। यही कारण है कि हर साल लाखों की संख्या में मुस्लिम सऊदी अरब makka madina के दर्शन के लिए जाते हैं। दोस्तों, जैसे हिंदुओं में ये मान्यता होती है कि चार धाम की यात्रा कर लें तो इंसान के सारे पाप और सारे दुख दर्द मिट जाते हैं, ठीक उसी तरह islam धर्म में भी ऐसा माना जाता है कि makka madina जैसी पाक जगह के दर्शन करने के बाद इंसान खुदा के नेक बंदों में शुमार हो जाता है। इसलिए हर मुस्लिम की यह ख्वाहिश होती है कि वो मरने से पहले एक बार hajj की यात्रा जरूर कर ले। दोस्तों, इस जगह की इंपॉर्टेंस कितनी है इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि मुस्लिम चाहे दुनिया के किसी भी कोने में नमाज क्यों ना पढ़ें, वो हमेशा काबा की तरफ ही मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप भारत में रहने वाले मुस्लिम को ही ले लीजिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत में रहने वाले मुस्लिम पश्चिम की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं, क्योंकि हमारे देश में मक्का पश्चिम में स्थित है। दोस्तों, makka madina सबसे गर्म रेगिस्तान के बीच मौजूद है। सऊदी अरब का एनवायरनमेंट कुछ ऐसा है जिसके कारण वहां की जमीन बंजर है। यहाँ पर हर साल ना के बराबर बारिश होती है। पर यहाँ पर सबसे हैरानी वाली बात यह है कि बंजर जमीन होने के बावजूद वहां पर एक कुआं मौजूद है। हमारे ख्याल से आपने भी कुएं से निकलने वाले जमजम के पानी के बारे में तो जरूर सुना होगा। आपको जानकर हैरानी होगी कि साइंटिस्ट भी इस बारे में रिसर्च पर रिसर्च किए जा रहे हैं। साथ ही आपको ये भी पता होगा कि makka madina में हिंदुओं का जाना वर्जित है। दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको इन्हीं चीजों के बारे में बताने वाले हैं जिनको जानने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। इसलिए वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप करने के बारे में सोचिएगा भी मत। वीडियो को शुरू करें उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं इस बात से कि आखिर इस काबा को बनाया किसने। दोस्तों, भले ही ये बात आपको जानकर थोड़ा अटपटा जरूर लगे, लेकिन यह बात सच है। ऐसा कहा जाता है कि इस काबा को खुदा के हुक्म पर बनाया गया था। माना जाता है कि खुदा ने इब्राहिम से उनके बेटे की कुर्बानी मांगी थी। किसी के लिए भी उसके बेटे की कुर्बानी देना काफी ज्यादा बड़ी बात है, लेकिन बावजूद इसके इब्राहिम ने एक बार भी नहीं सोचा और खुदा के हुक्म पर अपने बेटे की कुर्बानी दे दी। लेकिन जैसे ही इब्राहिम ने अपने बेटे की कुर्बानी दी, वैसे ही खुदा को उनकी एक बात बहुत काफी ज्यादा पसंद आई। कहा जाता है कि खुदा को उनकी ये बात काफी ज्यादा अच्छी लगी कि इब्राहिम ने बिना सोचे समझे अपने बेटे की कुर्बानी दे दी। इसलिए खुदा ने इब्राहिम के बेटे की कुर्बानी कबूल नहीं की। इसलिए खुदा ने इब्राहिम को किसी जानवर की कुर्बानी देने को कहा। इसके बाद खुदा ने इब्राहिम को पैगंबर बनाया और तो और उनके लिए घर भी बनाया। दोस्तों, आपको शायद ना पता हो, लेकिन कुरान में इस बात का जिक्र भी है, जैसे मक्का सऊदी में मौजूद है वैसे ही मक्का स्वर्ग में भी मौजूद है। कुरान में यह भी लिखा गया है कि हर दिन स्वर्ग में करीब 70 लाख फरिश्ते उस मक्के की परिक्रमा करते हैं। यही नहीं दोस्तों, मक्का के बारे में एक और चीज है जो आपको हैरान कर सकती है। ऐसा कहा जाता है कि काबा का निर्माण सिर्फ एक बार नहीं बल्कि कई बार किया गया है। इसके पीछे कई बार आपदा रही तो कई बार कुछ और दिक्कत, इसलिए बार बार इसका निर्माण किया गया। अभी आप वीडियो में जिस काबा को देख रहे हैं, पहले ये बिल्कुल ऐसा नहीं था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साल 1996 में वो आखिरी दौर था जब काबा को दोबारा बनाया गया था। साल 1996 में जो बदलाव किए गए वो आखिरी बदलाव थे और इसलिए इसमें कई मॉडर्न चीज़ों का इस्तेमाल भी किया गया था। इस बार इस काबा को कुछ इस तरह से बनाया गया कि इस काबा को कोई आपदा किसी भी प्रकार की कोई ठेस ना पहुंचा पाए। दोस्तों, कहा तो ऐसा भी जाता है कि काबा के निर्माण में जो पैसे का इस्तेमाल किया जाएगा वो सिर्फ और सिर्फ पवित्र पैसे से ही किया जाएगा। दोस्तों, ये भी एक कारण है कि जिसकी वजह से काबा आज तक सोने का नहीं बन पाया। पहले और अब भी कई अमीर लोग काबा को अच्छे तरीके से और ढंग से बनाना तो चाहते थे, लेकिन उनका पैसा नेक बिल्कुल नहीं है और इस वजह से वो चाह कर भी कुछ ऐसा नहीं कर पाते। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि काबा को कुछ अलग ही तरीके से बनाना था, लेकिन पैसों के तंगी के वजह से इसे इस शेप में बना दिया गया। दोस्तों, पहले के वक्त जो काबा बना था उस काबा में दो दरवाजे और एक खिड़की हुआ करती थी। पहला दरवाजा अंदर जाने के लिए और दूसरा दरवाजा बाहर आने के लिए था। लेकिन आज जिस काबा का निर्माण किया गया है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक दरवाजा है। इतना ही नहीं दोस्तों, एक टाइम था जब काबा काफी ज्यादा रंग बिरंगा हुआ करता था। जी हाँ दोस्तों, हैरान मत होइए, ये बात बिल्कुल सच है। आज जहां काबा का रंग काला और व्हाइट है, तो वहीं पहले के काबा में आपको हरा, लाल और सफेद रंग देखने को मिल जाता था। दोस्तों, क्या आपको पता है कि यह काबा घाटी के निचले हिस्से में मौजूद है और इस वजह से पहले काबा में बारिश होने पर पानी भर जाता था। बारिश में पानी भर जाने के बाद भी काबा में लोगों की भीड़ कम नहीं होती थी। उस वक्त भी काबा में कितना भी पानी क्यों ना भर जाए, लोगों का तांता या वहां का माहौल बिल्कुल भी खराब नहीं होता था। आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन ये बात 100 आने सच है कि लोगों में काबा को लेकर इतनी ज्यादा आस्था है कि लोग तैर कर काबा की परिक्रमा करने को तैयार रहते थे। हाँ, वो बात अलग है कि अब ऐसा कुछ भी यहाँ संभव नहीं है, क्योंकि इस बार जिस तरीके से काबा का निर्माण कराया गया उसे काफी ज्यादा मॉडर्न और यूनिक तरीके से तैयार किया गया है। वैसे दोस्तों, क्या आपको इतना पता है कि काबा में जो काला पत्थर मौजूद है दरअसल वो टूटा हुआ है? ऐसा माना जाता है कि इजराइल के एक समूह द्वारा इसे ले लिया गया और बाद में जब ये काला पत्थर मिला तो फिर इसके टुकड़े टुकड़े हो गए। सबसे हैरानी की बात तो यह है कि अभी तक भी इस काले पत्थर के बहुत सारे टुकड़े हैं जो नहीं मिले हैं। दोस्तों, इस काबा की चाबी साहिबा परिवार के पास रहती है। उनकी अनुमति के बिना कोई भी इंसान उस काबा में दाखिल नहीं हो सकता, चाहे वो बड़े से बड़े सुपरस्टार ही क्यों ना हो, लेकिन वो दाखिल नहीं हो सकता।
खैर, इसके बाद आते हैं जमजम पानी वाले कुएं की बात पर। इस कुएं को लेकर सब इतने हैरान और परेशान इसलिए रहते हैं क्योंकि ये कुआं दरअसल एक रेगिस्तान में मौजूद है। इस कुएं से एक दो नहीं बल्कि रोजाना हजारों लोग पानी पीते हैं। इससे भी सबसे ज्यादा हैरानी वाली बात यह है कि इस कुएं का पानी ना तो अब तक खत्म हुआ है और ना ही अब तक सूखा है। ऐसे में यह कहना बिल्कुल लाजमी है कि मरुस्थल जैसी जगह पर कुएं का होना और पानी का ना सूखना यह आखिर पॉसिबल है कैसे? आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके पीछे भी एक कहानी मौजूद है। आज से लगभग हजारों साल पहले पैगंबर हजरत इब्राहिम अपनी पत्नी हजरा और अपने बेटे हजरत इस्माइल को मक्का के रेगिस्तान में अकेला छोड़कर किसी काम से चले गए। जैसे ही हजरत के पिता उन्हें छोड़कर गए, उन्हें बहुत तेज प्यास लग गई। लेकिन अब वो लोग रेगिस्तान में मौजूद थे और इसलिए उनके पास पानी का कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा था। जब प्यास से परेशान होकर हजरत रेगिस्तान में अपनी एड़ियां रगड़ने लगे, जैसे ही हजरत ने अपनी एड़ियों को रगड़ा, वैसे ही एक चमत्कार हुआ जो आज भी लोग को हैरान कर देता है। हुआ ये कि दरअसल हजरत इस्माइल जहां एड़ी रगड़ रहे थे वहां पानी का फव्वारा निकलने लगा। आपको भी लग रहा होगा कि इसमें चमत्कार क्या है, तो दोस्तों आप खुद सोचिए कि किसी रेगिस्तान में अचानक से पानी निकलना क्या किसी चमत्कार से कम है। दोस्तों, इस कुएं के पानी को जमजम का पानी बोलते हैं। आप भले ही इस पानी को इंपॉर्टेंस दे या नहीं दे, लेकिन मुस्लिम इस पानी को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं। इस पानी को मुस्लिम काफ़ी ज़्यादा पवित्र मानते हैं, लेकिन इस बीच कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस पानी को पीने लायक तक नहीं मानते। इसलिए इस पानी पर कई सारे साइंटिफिक रिसर्च किए गए। हुआ ये कि एक यूरोपियन डॉक्टर ने इस पानी के बारे में बोला था कि ये पानी किसी के भी पीने योग्य नहीं है। दरअसल मक्का समुद्र तल से काफ़ी काफ़ी ज़्यादा नीचे मौजूद है, साथ ही मक्का के काफी ज्यादा बीचों बीच मौजूद है। रिपोर्ट में यह तक कहा गया कि ये नाली का पानी है, लेकिन जब इस पर रिसर्च बैठी तो सब हैरान रह गए। रिपोर्ट में ये बात सामने आई कि मक्का के कुएं में जो पानी आता है वो शहर के गंदे पानी से मिलकर आता है, लेकिन जब वो गंदा पानी कुएं के पानी के साथ मिलता है तो वो कुएं के पानी को दूषित नहीं कर पाता। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस पानी में अमीनो कैल्शियम और मैग्नीशियम इतनी ज्यादा मात्रा में मौजूद है कि वो किसी भी बीमार व्यक्ति को ठीक कर दे, और इसलिए लोग यहाँ से जाते समय इसका पानी अपने साथ लेकर जाते हैं। दोस्तों, आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो काफी ज्यादा पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही ऐसे और भी अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको हमारी इस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।
दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोस दिख रही हैं, जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।